रामचंद्र कह गए सिया से, ऐसा कलयुग आएगा, हंस चुगेगा दाना तुन का, कौआ मोती खाएगा। कलयुग तो आ गया, लेकिन कौआ मोती तो नहीं खा रहा है और ना ही हंस दाना चुग रहा है। लेकिन इस कलयुग में बाप बेटे को मार रहा और पति पत्नी को, जहां रिश्ते का कोई मोल नहीं। यहाँ रोज रिश्तों को शर्मसार करने वाली खबर आती है और आज भी कुछ ऐसी खबर आई है। नमस्कार, स्वागत है आपका Janta Junction में और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। आज हम आपको दो केस बताएंगे। पहला, जहां एक पिता ने नशे की हालत में अपने ही बेटे के सीने में चाकू गोद दिया और दूसरा, जहां एक पति ने रोज के झगड़े से परेशान होकर अपनी ही पत्नी को मार डाला। ये मामला जिले के साहेबगंज थाना क्षेत्र के वासुदेवपुर मुसहरी टोला का है। आरोपी पिता का नाम राम लखन मुखिया है और मृतक बेटे का नाम राम पुकार मुखिया है। राम पुकार की एक पत्नी भी है जिसका नाम रीमा देवी है और रीमा देवी ने पूरी घटना के बारे में खुलासा किया है। रीमा देवी और मृतक राम पुकार मुखिया को तीन पुत्री और एक पुत्र है। रीमा देवी ने बताया कि उसके ससुर शराब के नशे में अक्सर हंगामा करते थे, उनके पति इसका विरोध करते थे। उस दिन आरोपी पिता रीमा देवी के साथ गाली गलौज करने लगा, तभी रीमा देवी के पति ने इसका विरोध किया। उसने ऐसा करने से अपने पिता को रोका, जिसके बाद आरोपी पिता ने अपने बेटे के सीने में चाकू दाग दिया। मौके पर ही उसकी मौत हो गई। घटना के बाद मृतक के भाइयों ने शव को ठिकाने लगाने का सोचा। मृतक के भाई का नाम शिवलाल मुखिया है और भैरवलाल मुखिया है। वो लोग शव को लेकर भागने लगे, लेकिन सूचना मिलते ही पुलिस वहां पहुंच गई, लेकिन आरोपी पिता वहां से फरार हो गया था। फिर गुप्त सूचना के आधार पर थाना अध्यक्ष ने कार्रवाई करते हुए माधोपुर हजारी चौर से पिता को पकड़ लिया। पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए एसकेएमसीएच भेज दिया है। अब आते हैं दूसरी खबर पर। पंजाब के मोहाली में एक पति अपनी पत्नी की हत्या करके भाग रहा था, लेकिन रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो गया, जिससे उसकी मौत हो गई। आरोपी का नाम क्यामुद्दीन है और मृतक का नाम वर्षा चौहान है। ये दोनों एक महीने पहले किराए पर रूम लेकर रहने आए थे। देर रात को दोनों में झगड़ा हो गया। जब बात बढ़ गई तो इससे परेशान होकर क्यामुद्दीन ने वर्षा की हत्या कर दी और फिर वहां से फरार हो गया। वो कार से भाग रहा था, लेकिन बीच रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो गया, जिससे वो गंभीर रूप से घायल हो गया। उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। जब पुलिस ने उसके घर के बारे में पता किया तो पत्नी की हत्या का खुलासा हुआ। इन दोनों खबरों ने कलयुग का ट्रेलर दिखा दिया है, जो कि दर्शाता है कि आजकल के जमाने में रिश्तों का कोई मोल नहीं है, या रिश्तों से बढ़कर गुस्सा है, इंसान का ईगो है, जो कि अंत में सब खत्म कर देता है और कुछ नहीं बचता। उस पिता ने अपने बेटे को तो मार दिया, उस पति ने अपनी पत्नी को तो मार दिया, लेकिन अंत में अंजाम तो बुरा ही हुआ, कुछ हासिल तो हुआ नहीं। इंसान अपने गुस्से के साथ ही रह जाता है जिंदगी भर। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी के साथ देखते रहिए Janta Junction. हमें Youtube पे सब्सक्राइब करें, Facebook पे लाइक करें और Twitter पे फॉलो करें। और अगर आप चाहते हैं कि हम इसी तरह बेबाक अंदाज में पत्रकारिता करते रहें तो स्क्रीन पर दिख रही डिटेल्स पे डोनेशन दें। धन्यवाद।